हलो स्टूडेंट्स इस वीडियो के अंदर में आप लोगों को टीवाइब इकॉम के सेमिस्टर 6 ऑक्टोबर 2020 में जो ऑनलाइन एग्जामेनेशन हुआ था सबसे पहले आप लोगों को युनिवर्सिटी के ओफिशल वेबसाइट पे जाना है जिसका एड्रेस है एड्रेस डालने के बाद में यह युनिवर्सिटी का ओफिशल वेबसाइट आपके सामने उपन हो जाएगा उसके बाद में यहां पे जो उपर ऑप्शन से उसमें से एक्जामिनेशन ऑप्शन के उपर आपको क्लिक करना है फिर यह विंडो पॉप अप हो जाएगा उसके अंदर आप लोगों को यह थोर्ड वाल ऑप्शन है अल्टरनेटिव लिंक फॉर मुंबल युनिवर्सिटी रिजल्ट इसके उपर क्लिक करना है उसके बाद में यह आपको पूरा रिजल्ट जो है उसका यहाँ पर यह कौन से दिन पर रिजल्ट इकलेर रहे थी और लिस्ट आपके सामने आ जाएंगी इसके अंदर सीरियल नमबर 42 अगर आप लोग देखोगे 42 वाला इसके अंदर यह जो है बोल्ड वाला इसके उपर आपको क्लिक करना है फिर यह विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगा यहाँ पर पहले एक उपर वार्निंग दिया है वह आपको अच्छे से याद रखना है कि आपका IP अड्रेस रेकॉर्ड किया जा रहा है किसी भी स्टूडेंट के डेटा के साथ अगर कोई इसके लिए पनिश्मेंट मिलेगा तो आप लोगों को स्रीफ आपका खुद का रिजर्ट देखना है बाकी किसी भी स्टूडेंट की रिजर्ट को आपको कुछ भी मिश्चिप करना नहीं है अब यह आप लोग आपका प्रोविजनल ग्रेड कर कैसे देख सकते हो तो सबसे उसमें से फिर आप आपका सेश्थ सेर्फ आप सेलैक करो और फिर आपका नाम को यहांप करना है लेते हैं फिर आपके नामपे क्लिक करने के यहां पे गेत्यocr Woah इसके ओपरकल एंदेन आप लोगों का यह जो पूरा कड़े वह आपके सामने दिखाई देगा प्रो ऎकर करडों कर पिसा का लोग प्रिंटड ले सकते हैं आपके जो जॉब वागए तो उसके लिए आप लोग ये ग्रेड का टेम्परेरिली यूज कर सकते हो ओके, so this was all about how you can see your online provisional mark sheet of TYBCOM semester 6, October 2020 examination Thank you students, please do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel for more such educational videos